कल हमने पोये में देखा था कि कवी कहते थे कि जैसे एक उपफन में बहुत सारे क्यारिया होती है उन क्यारियों में खीले सुन्दर, रंग भी रंगी फूल सारे उपफन को महका देते है वैसे ही इस दर्थी रुपी उपफन को हम प्रेम और सद्भाव की सुगन से बर दे और क्या बोला था कवी ने कि जैसे सूरज की चमक सारी दर्थी को प्रकास से बर देती है वैसे ही हम ग्यान और शटकुनों की चमक से पूरी धर्थी को प्रकासित कर दे तो कवीता में धर्थी गगान और पवन को एक पताया गया है और हमने क्या सिखा दा कि इन पंक्तियों के द्वारा दर्थी एक है आसमान भी एक है ऐसा है जब कोई किसी को अपना नहीं समझता और लोगों की चेरों पर तो फिर हमारे मन दिखाई नहीं देती गए के आंगन सुने प्रश्ण कौन पूछ रहते हैं हमें कवी हम क्यों सब को एक जिसा नहीं समझते हम नहीं आती सब के लिए एक जैसे क्यों नहीं हम कुछ ऐसा करें सब प्रेम से जिवन में खुसियाश बन जाए और सब की रदय को प्रेम के अम्रुष से और मेना बनकर तो कल हम यहां तक यह पोएम उस मंक्ति में कवी क्या कहना चाते के जैसे बूल-बूल कोयल मेना आदी अपनी सूरीलिच चहाट से सारे वातावरण को संगित में बना देती है उसी तरह से वहीं संगित हम सब के घर आंगन में बढ़ दे यानि क्या करना है कि हमें क्या करना है सब के साथ अच्छी तरह से behavior करना है और सब के साथ अच्छी तरह से हस्ते काते और सुख दूख में साथ देना है नयन किसी के रहे न गीले हस्ते हस्ते जीवन जीले अम्रुत विस मिल जूल कर पी ले हर मुश्किल से तब कर निकले कुंडन बने दमके इन पंक्तियों में कभी क्या कहना चाते हम यहां कोशिस करे कि किसी के जीवन में दूख न हो किसी की आखों में आसू न आए और सब की जीवन में खुस्या ही हो जीवन में यदि कोई मुश्किल घड़ी आए तो सब मिल जूल कर उसका सामना करे अम्रुत विस मिल जूल कर पी ले हर मुश्किल से तब कर निकले कुंडन बन दमके यानि हम सूख और दूख में एक दूसरे के साथ रहे जैसे सोना अगनी में तब कर कुंडन बन जाता है वैसे ही हमें अपनी कथिनाईयों से सीखते हुए अपनी कमियों को सुधारते हुए जीवन पथ पर आगे बदे यानि मुश्किल समय में ही हम सत्रू और मित्रों की पहचान कर पाएंगे और अपनी जो कमिया होगी और भूलों को जान पाएंगे हम सब के साथ साथ स्वयम को सुधारने का मोका भी मिलेगा और हमारा व्यक्तित्व ऐसे ही निखर चायेगा जैसे सोना आग में जलकर कुंडन के रूप में निखर जाता है तो हमें क्या करना है अमरूत और विस सब्दों का प्रयोग यहां क्यों किया गया है क्योंकि उसको सूख और दूख के अर्थे में किया गया है जिस तरह से सूख और दूख होता है उसी तरह से अमरूत और विस होते तो हमें उसे क्या करना है हसकर और मिल जूलकर पीना है यानि मिल जूर कर सूख और दूख को बाटना है तो बच्चो आज हमने ये दोनों पंक्ती में क्या सीखा हमें क्या करना है सब के साथ अपने पन से रहना है और लोगों के चेहरों पर मुस्कुराहत लानी है क्योंकि इस समय में किसी के छेरे पर मुस्कुराहत दिखाई नहीं दे रही है तो घर के आंगन जो सुने पद रहे तो वहां हमें हसी के थाहकोल की आवाजों से क्या करना है सारे वातावरण को भर देना है और ऐसे समय में हम कुछ ऐसा करना है कि सारे जगा खूसिया बिखर जाए जैसे बुलबुल कोयल मेना आदी अपनी सुरेली चहचहाट से सारे वातावरण को संगीत में बनाई देती है वहीं संगीत हम सबके घर आःगन में बढ़ दे और हम यह कोसिस करें कि किसी के जीवन में दूख नो हो किसी की आँखों में आसू नो आए सबके जीवन में खूसिया हो जीवन में यदि कोई मुश्कील गड़ी आए तो भी हम सब मिल जुलकर उसका सामना करे और सब सुख दुख में एक दूसरे के साथ रहे जैसे सोना अगनी में तबकर कुंदन कुंदन यानी सोना तो सोना बन चाता है वेसे ही हम अपनी कथिनाईयों से सीखते हुए अपनी कमियों को सुधारते हुए जीवन पत पर आगे बदे सूरज सचमके यह पोएम से हमें क्या सीख मिलती है कि हमें सब के साथ अपने पंड से रहना चाहिए प्रेम और भाई चारे से रहना चाहिए और सब की मदद करना चाहिए तो बच्चों आज हम यहां तक यह पोएम सीखेंगे और आपका हुमवर्ख है कि आपको मौखिक जो question answer जो आपको दिये गए थे वो आपको learn करना है वो pdf में ने आपके वाट्सव ग्रूप में बेज दी है ओके thanks watching my video I hope आपको यह chapter में सब कुछ समझ आ गया होगा